हेलो दोस्तों, आप सबका वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल देखो समझो सीखो मेरे संग में। मैं हूं AK और दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वाईफाई या फिर विंगल डाटा कार्ड या फिर रूटर का पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। अगर आपके पास पास आपके पास कोई भी वाईफाई डोंगल है या फिर विंगल डाटा कार्ड है, वो किसी भी कंपनी का हो, Huawei का हो, टीपी लिंक का हो, डीपी लिंक का हो, किसी भी तरह का आपके पास विंगल डाटा कार्ड हो, तो आप उसका पासवर्ड अगर भूल चुके हैं या फिर आपने अभी नया परचेज़ किया है तो आपको उसका रीसेट नहीं करना आ रहा है, अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन करनी नहीं आ रही है, तो वही सब बातें आज हम वीडियो में करने वाले हैं। तो उसके लिए आपको मेरे साथ बने रहना होगा। तो चलिए जल्दी से चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपने डाटा कार्ड का पासवर्ड या फिर नेम को मॉडिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बेसिक सी बातें बता दूँ। सबसे पहले आपको अपना जो डाटा कार्ड है इसके ऊपर यहाँ पे पासवर्ड दिया रहता है, तो ये आपको देख लेना है, पहले ही किसी कॉपी में लिख लेना है या फिर याद कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक चीज़ और दे रखी है इन लोगों ने, ऊपर यहाँ पे दिया हुआ है इन लोगों ने आईपी एड्रेस। अगर आप मोबाइल में डाटा कार्ड को रीसेट कर रहे हैं या फिर मॉडिफाई कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ चाहिए होगी। आईपी एड्रेस को आपको क्रोम में लिखना पड़ेगा, तो ये वाला भी आप लिख लीजिएगा। और उसके बाद आपको सिम डाल लेनी है। और साथ ही अगर आप पासवर्ड को रीसेट कर रहे हैं तो एक बात बता दूं आपको, ये जो थ्री लाइट दिखाई दे रही है इसके पास में ही एक छोटा सा होल भी दिखाई दे रहा होगा, तो ये वाला होल है, यहाँ पे बटन होता है जिसको आपको एक मिनट के लिए या फिर थर्टी सेकेंड के लिए प्रेस करना रहता है, जिसके बाद ये जो रीस्टार्ट हो जाता है, सब लाइट ऑफ हो जाती हैं एकदम से, फिर अपने आप जल उठती हैं और आपका जो ये वाला डाटा कार्ड है या फिर टीपी वाला है तो वो रीसेट हो जाता है। तो आपको चाहिए होगा ये वाले पासवर्ड आपको लिख लेने हैं और आपको एक नुकीली चीज़ चाहिए होगी, करंट नहीं लगता है, घबराने की बात नहीं है, कोई भी चीज़ आप ले सकते हो, बस ऐसी हो कि जिससे आप प्रेशर दे पाएँ अच्छे से। तो ये सब चीज़ें आपको कलेक्ट कर लेनी है। और चलिए जल्दी से चलते हैं अपने पीसी पर। मैं आपको दोनों ही तरीके से बताऊंगा, पीसी पे भी आप कर सकते हैं और अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से चलते हैं और बढ़ते हैं आगे। तो हम अपनी डोंगल को अपने लैपटॉप या फिर आपके पास कोई भी अडेप्टर हो उसमें भी आप लगा सकते हैं। लगाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे लाइट जलेंगी, तीन लाइट यहाँ पे दी हुई हैं, नेटवर्क की है, मैसेज की है और ये यहाँ पे वाईफाई दिया हुआ है इन लोगों ने। तो देख लीजिए चल रही है। सेम होता है टीपी लिंक में भी यही होता है। और जितने भी आपके पास विंगल डाटा कार्ड होंगे सबका सेम प्रोसीजर रहेगा। तो आपको इसका ढक्कन उतार लेना है और ढक्कन उतारने के पास आपको लाइट के बिल्कुल पास में एक होल दिखाई देगा, तो आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाला होल। तो आपको क्या करना है, कोई नोकीली चीज़ लेके इस होल के ऊपर ऐसे दबा के रखना है।
थोड़ी देर दबाओगे तो आप देख सकते हो लाइट बंद हो गई है। इसका मतलब कि जो आपका वाईफाई था, जो आपका विंगल डाटा कार्ड है, वो रीसेट हो चुका है। अब ये बिल्कुल नए सिरे से शुरू होगा। और तो आगे का प्रोसीजर मैं आपको अपने लैपटॉप में दिखाता हूँ। तो चलिए लैपटॉप स्क्रीन पर चलते हैं। इतना काम करने के बाद आपको लैपटॉप पे जाना, अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो आप मोबाइल से भी कर सकते हैं। तो मैं दोनों ही तरीके आपको बताऊंगा कैसे आप करेंगे इसको। तो चलिए लैपटॉप स्क्रीन पर चलते हैं।
तो दोस्तों जैसे ही हम लैपटॉप के साथ अपने वाईफाई को कनेक्ट करते हैं तो वो खुद से ही internet एक्सप्लोरर को ओपन कर लेता है। अगर आपका ओपन नहीं हुआ है तो आपको जो मैंने फर्स्ट में बताया था वो वाला आपको यहाँ पे जो एड्रेस था 192 वाला, वो वाला इधर ओपन कर लेना है। उसके बाद आपसे मांगेगा यूज़र नेम पासवर्ड। तो Huawei का है ये, तो Huawei वाले में डिफ़ॉल्ट होता है एडमिन एडमिन, तो आपको एडमिन एडमिन भर देना है और लॉगिन कर लेना है। देख लीजिए। तो लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट करके अगर आपको चेंज करना है नाम तो कर लीजिए, नहीं तो आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे ये देख लीजिए, ये चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं, अपनी मतलब आपकी खुद की विश होगी वो चेंज करना है नहीं करना है। अगर करना है तो आप आराम से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आप नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट कर और वहाँ पे फिर आपसे पूछा जाएगा करंट पासवर्ड, जो मैंने अभी आपको बताया था एडमिन, हमारा करंट जो पासवर्ड है वो एडमिन है। यहाँ पे आपको एडमिन भर देना है और जो आपको न्यू पासवर्ड बनाना वो बना लेना है। मैंने बना लिया है। तो बस उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से नेक्स्ट और फिनिश कर देना है। देख लीजिए आपके सामने है लाइव बिल्कुल, ये सक्सेसफुल हो चुका है मेरा। उसके बाद दोस्तों ये था अपना Huawei का सेटअप। उसके बाद आप जब भी डोंगल को लगाओगे या अपने वाईफाई को कनेक्ट करोगे तो यूज़र नेम पासवर्ड मांगेगा, उसमें आपको एडमिन भरना है यूज़र नेम में और पासवर्ड ये वाला जो अभी आपने सेट किया वो वाला भरना होता है। उसके बाद जैसे ही आपने wifi connect कर लिया, उसके बाद आप अब जो हॉटस्पॉट ऑन होगा, इसमें से जो हॉटस्पॉट होगा उसका जो पासवर्ड होता है, अगर आपको वो चेंज करना है तो आपको देख लीजिए यहाँ पे सेटिंग में आने के बाद फिर आपको यहाँ पे डब्ल्यू लेन बेसिक सेटिंग को खोलना है।
वो खोलने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा आपके वाईफाई का नाम और सिक्योरिटी। यहाँ पे ऑलरेडी एक पासवर्ड भरा हुआ है तो वो आपको दिख जाएगा ये वाला पासवर्ड। ये वाला वो पासवर्ड होता है जो आपको डोंगल के ऊपर भी लिखा हुआ मिल जाएगा। तो आपको इसको यहाँ से हटा के अपना जो भी पासवर्ड आपको बनाना है आप बना सकते हैं। और ये पासवर्ड आपको तब ज़रूरत पड़ेगी जब आप इसको कहीं भी यूज़ करोगे। मान लीजिए आपने अपने पीसी में, लैपटॉप में या फिर कहीं भी अडॉप्टर में लगा के चलाया है, उसके बाद जैसे आप हॉटस्पॉट को कनेक्ट करोगे मोबाइल में या अन्य किसी डिवाइस में, तो इस पासवर्ड का यूज़ वहाँ पर होगा।
होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ये थी छोटी सी नॉलेज, होप आपको इसकी रिक्वायर्ड होगी और आपको सुटेबल जो नॉलेज है, जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल चुकी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबा लेना ताकि नेक्स्ट वाली वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।